Hi everyone, welcome to our channel Champions Smart Classes. आज हम लोग बात करेंगे टॉपिक स्क्वायर रूट्स के बारे में। प्रीवियस video में हम लोगों ने बात की थी स्क्वायर के बारे में और आज हम लोग Square root के बारे में पढ़ेंगे। Square root जो होता है वो होता है अपोजिट ऑफ स्क्वायर्स, ठीक है। स्क्वायर के लिए हमने पढ़ा था कि जैसे अगर कोई नंबर 2 है, इसको खुद से ही दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, जिसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं 2 to the power 2 means 2 square, power 2 means square, तो ये हो जाता है 4, ठीक है। जो 4 है ये स्क्वायर ऑफ 2 है, ठीक है। तो 4 का जो रूट होगा वो 2 होगा, मीन्स जो स्क्वायर का उल्टा होता है उसको बोलते हैं Square root. इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं इस सिंबल से। ये जो सिंबल होता है इसको हम बोलते हैं रेडिकल, इसको बोलते हैं हम रेडिकल। ओके, इस सिंबल को हम इसको रेडिकल बोलते हैं और इसके अंदर हम रूट रखते हैं। जो भी नंबर होता है जिसका रूट निकालना होता है उसके ऐसा लिखा जाता है root of 4, square root of 4। इसको हम लोग ऐसा पढ़ते हैं Square root of 4। तो Square root ऑफ 4 क्या होगा, 2। बट अगर आप को ध्यान दो तो जो अगर हम +2 का स्क्वायर करेंगे तो वो भी 4 आएगा और हम -2 का स्क्वायर करेंगे तो वो भी 4 आएगा, क्योंकि माइनस माइनस 2 टाइम्स जब मल्टीप्लाई होंगे तो वो प्लस का रिजल्ट देंगे। ओके, तो it means कि जो रूट ऑफ 4 होगा वो +/- 2 होगा। बट इन क्लास 8 आप केवल पॉजिटिव के ही बारे में पढ़ोगे कि जो root of any number will always be giving you positive, हालांकि निगेटिव भी देता है बट उसको आप बड़ी क्लास में पढ़ेंगे। तो अभी के लिए आप जानोगे कि root of 4 will give you +2। Okay, तो उसी तरीके से then root of 16 कितना होगा, 16 किसका स्क्वायर है, 4 का, ठीक। Root of 121, square root of 121 क्या होगा, 11, क्योंकि 11 का स्क्वायर जो होता है वो 121 होता है, ठीक है। इसको हम ऐसे लिखते हैं 121 is equals to 11 square, ठीक है। एंड इस रूट का मतलब भी मैं आपको बता दूं, अगर किसी भी कोई भी आपके पास ये आपका पॉजिटिव नंबर है a to the power n, तो इसका मतलब होगा a की पावर हाफ। इस रूट का मतलब होगा कि किसी भी नंबर की पावर कितनी है, हाफ है, ठीक है ना। इस रूट का मतलब है किसी भी नंबर की पावर हाफ। तो यहाँ पर जब ये ऐसे लिखा है और ये पावर चेंज होगी, मीन्स ये पावर साइड चेंज करेगी तो डिवाइड में आ जाएगी। अगर हम ऐसे एक जनरल वे में समझें कि ये यहाँ पे मल्टीप्लाई में है तो ये आएगी यहाँ डिवाइड में आ जाएगी, तो मतलब रूट में आ जाएगी।
ठीक है, इसलिए इसको बोलते हैं opposite of square. Square root is the opposite of square. इसको फाइंड आउट करने के कई सारे मेथड्स हैं, तो उन मेथड्स के बारे में अब हम लोग डिस्कस करेंगे। So methods for finding square root का जो सबसे पहला मेथड होगा वो Successive subtraction method होगा, सबसे successive subtraction of odd number. ठीक है, सक्सेसिव मीन्स लगातार सब्ट्रैक्ट करना तो आप जानते ही हैं, ऑड नंबर भी आपको पता होगा, numbers which are not divisible by, which are not exactly divisible by 2। ठीक है, तो ये जो होता है, ये मेथड जो होता है ये बेटर होता है उन परफेक्ट स्क्वायर्स का रूट निकालने के लिए जो कि 250 से लेस होते हैं या अप टू 250। ये बेटर होता है कितने नंबर्स का, कहाँ तक के नंबर्स का फाइंड करने के लिए, 250 तक, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है ये मेथड। ठीक है, तो हम लोग कॉन्जिक्यूटिव इसमें जो भी हमारा नंबर गिवन होता है उसमें से हम कॉन्जिक्यूटिवली जो होता है और नंबर्स माइनस करते जाते हैं। जैसे पहले 1 माइनस करेंगे, then 3, then 5, then 7, then 9, then 13, then 15, up to so on. कब तक करेंगे? जब तक कि हमें रिमाइंडर ज़ीरो ना मिल जाए, हम तब तक ये मेथड को रिपीटेडली करते रहेंगे। जैसे हम पहला एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर हमें किसी भी नंबर का Square root निकालना है, हमने माना कोई भी नंबर 64 है, इसका हमें Square root निकालना है, तो हमें Successive subtraction method का यूज़ करना है। तो क्या करेंगे हम लोग, ऐसे करेंगे, 64 माइनस, पहले क्या माइनस होगा 1, then how much you got 63। ठीक है, जितना रिजल्ट आया इस रिजल्ट में से आप माइनस करोगे, 63 माइनस 3 हो जाएगा 60, then 60 minus 5 then हो जाएगा 55, then 55 minus 7 then हो जाएगा 48, then 48 minus 9 will give you 39, then 39 minus 11 will give you 28, then 28 minus 13 will give you 15, then 15 minus 15 will give you 0। तो ये स्टेप हम लोगों ने तब तक रिपीट किया जब तक कि हमें जो रिमाइंडर था वो ज़ीरो नहीं मिल गया। ठीक, अभी कितने स्टेप्स में कंप्लीट हुआ है हमें वो काउंट करना है। 1 2 3 4 5 6 7, 8। कितने स्टेप्स में कंप्लीट हुआ है? 8। ठीक है, तो it means square root of 64 is equals to 8। यहाँ पर हम उतने स्टेप्स को काउंट करेंगे। ठीक है, तो कोई भी नंबर होगा उसमें हम Successive subtraction method का यूज़ करेंगे। तो लगातार जितने भी ऑड नंबर्स होते हैं बिना ब्रेक के, 15 के बाद 17 आएगा, 19 आएगा, 21 आएगा, 23 आएगा, जब तक कि हमें रिजल्ट क्या नहीं मिल जाए 0, तब तक हम इसको सब्ट्रैक्ट करते रहेंगे। Then इसके बाद हम नेक्स्ट मेथड देखते हैं। Okay, next method is tens and ones method. It is one of the best method. और जब आप कंपटीशन लेवल की कोचिंग वगैरह करते हैं, आप कोई भी कंपटीशन, चाहे वो सिविल से रिलेटेड हो या एसएससी से रिलेटेड हो या government job, other government job से रिलेटेड हो, उसमें अगर आप शॉर्टकट मेथड पढ़ेंगे तो आपको ये मेथड पढ़ाया जाता है जिसको Tens and ones मेथड कहते हैं। ठीक है, ये 4 to 5 digits का Square root find out करने के लिए यूज़ होता है and it is one of the most easiest method, but इसको अगर आप समझ लेंगे तब। ठीक है, तो I am just going to tell you by taking some examples. So इस मेथड को बताने से पहले मैंने यहाँ पर स्क्वायर्स लिखे हैं 1 to 9। इनको लिखने का सिर्फ ये पर्पज़ है हमारा कि अगर आप जो मिड वैल्यू है 5 का स्क्वायर है ये देखें तो इसका जो स्क्वायर होता है इसके वंस प्लेस पर 5 आ रहा है। ठीक है, बट अगर आप बाकी का देखें, ये यहाँ पर इंक्रीजिंग ऑर्डर में और यहाँ पर डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो देखें यहाँ से 1 से 4 then 9 then 6 और यहाँ पर भी उल्टा गया है 1 4 9 6, मीन्स 1 एंड 9 का जो स्क्वायर होता है उसके वंस प्लेस पर आता है 1, 2 एंड 8 का जो स्क्वायर होता है उसके वंस प्लेस पर आता है 4, 3 एंड 7 का जो स्क्वायर होता है उसके वंस प्लेस पर आता है 9, एंड 4 एंड 6 के प्लेस पर जो का स्क्वायर जो होता है उसके वंस प्लेस पर होता है 6। ओके, तो हमें जब भी Square root फाइंड आउट करना होगा तो हमें दो नंबर्स मिलेंगे। अब उन दोनों में से हमें चूज करना होगा कैसे कि कौन सा नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है वो गिवन नंबर। तो हम लोग इसकी बात करते हैं। ये 4 डिजिट नंबर है, इसमें हम लोग राइट हैंड साइड से पेयर अप करेंगे। राइट हैंड साइड से पहले 2 डिजिट्स का पेयर बनाएंगे, उसके बाद जितनी भी डिजिट बचेंगी वो सारी एक साथ ले ली जाएंगी। ठीक है, केवल यहाँ से 2, क्योंकि परफेक्ट स्क्वायर निकाल रहे हैं तो 2 का हमने पेयर अप किया, बाकी बचा 39, उसको हम लोग बाद में देखेंगे। ठीक, तो हमें सबसे पहले देखना है 69 को, तो हम पहले लिख लेंगे यहाँ पर टेंस एंड यहाँ पर वंस। ठीक, यहाँ हम वो डिजिट लिखेंगे जो वंस के लिए होंगी और यहाँ जो टेंस के लिए है। तो हम यहाँ पर देखेंगे जो लास्ट डिजिट नंबर है वंस प्लेस पर है वो 9 है। तो ऐसे कौन से नंबर्स हैं 1 से 9 तक के बीच में जिसका स्क्वायर करने पर 9 आता है? तो you can see this, 3 का स्क्वायर और 7 का स्क्वायर करने पर वंस प्लेस पर 9 आता है। तो मतलब वंस प्लेस पर या तो 3 होगा और या तो 7 होगा। ठीक है, वंस प्लेस पर जो 2 डिजिट नंबर है वो इसका रूट जो है उसका वंस प्लेस पर या तो 3 होगा या तो 7 होगा। ठीक है, ये अभी चीज़ कंफर्म नहीं हुई, बट हाँ हमें दो ऑप्शंस मिल गए। अब हम टेंस डिजिट को डिसाइड कर लेते हैं। टेंस डिजिट क्या होगी, ऐसा कौन सा नंबर है टेंस डिजिट के लिए, ये 39 हमें मिला है, ऐसा कौन सा नंबर है जिसका स्क्वायर इसके नियर अबाउट आए, ऐसा नंबर ढूंढिए जिसका स्क्वायर 39 के नियर अबाउट आए, तो वो होता है 6। 6 6 are 36, means इससे छोटा तो रहे होगा लेकिन बड़ा नहीं हो सकता, तो मीन्स जो टेंस डिजिट होगी वो आपकी क्या होगी, 6। तो आपकी दो नंबर्स मिल गए, या तो ये जो नंबर है ये 63 का परफेक्ट स्क्वायर है या फिर 67 का परफेक्ट स्क्वायर है। ओके, अब हम पता कैसे करेंगे कि 63 का है या 67 का है? मैं आपको जो मेथड बताने जा रही हूँ बहुत सिंपल है, इसमें आपको बिल्कुल भी एफर्ट नहीं लेना पड़ेगा, बट आपको बस समझना पड़ेगा थोड़ा सा दिमाग लगा के। ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों में से चूज करने के लिए कि किसका परफेक्ट स्क्वायर है ये गिवन नंबर, उसके लिए आपको इस नंबर का सक्सेसर लेना पड़ेगा। 6 का सक्सेसर होता है 7, 6 का सक्सेसर 7 होगा, मीन्स 42, मल्टीप्लाई करेंगे 42 आएगा। ठीक, हमें 42 एंड 39 को कंपेयर करना होगा। 39 हमारा ओन नंबर है क्योंकि हमें गिवन नंबर में दिया गया है। ठीक, तो इन दोनों में कौन सा ग्रेटर है, 42, मीन्स जो हमारे पास नंबर है वो स्मॉलर है, जो हमारे पास नंबर है 39 वो स्मॉलर है। It means ये जो नंबर है ये 63 का परफेक्ट स्क्वायर है। ठीक है, it is a short trick, ये एक ट्रिक है जिसकी हेल्प से आप सॉल्व कर सकते हैं। बहुत सिंपल है, आपको इसका मल्टीप्लिकेशन नहीं करना पड़ेगा, आप चेकआउट कर सकते हो अपने क्लैरिफिकेशन के लिए, आप खुद से कर सकते हैं। 3969 का परफेक्ट स्क्वायर होगा, का Square root होगा 63। ओके, मैं एक और एग्जांपल लेकर आपको ये बात एक्सप्लेन कर लेती हूँ तो आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से आ जाएगा। मैं एक 5 डिजिट नंबर ले ले रही हूँ। इसमें जैसे मैंने बताया कि आपको राइट हैंड साइड से पेयर अप करना है 2 डिजिट का, और बाकी जितनी बचेंगी वो सब एक साथ ले ली जाएंगी। ठीक है, हम यहाँ पर टेंस लिख देंगे और यहाँ पर वंस लिख देंगे, जो कि आपकी डिजिट्स को डिसाइड करने में हेल्प करेगा। ऐसे कौन सा नंबर है जिसके वंस प्लेस पर 6 आता है, तो दो नंबर्स होते हैं 4 एंड 6, तो यहाँ पर वंस प्लेस पर या तो 4 होगा या तो 6 होगा। और टेंस प्लेस पर क्या हो सकता है, ऐसा कौन सा नंबर है जिसका स्क्वायर इसके 184 के क्लोजर होता है। ओके, तो इसके लिए आपको स्क्वायर्स भी थोड़े लर्न होने चाहिए। आप 25 तक या 30 तक स्क्वायर लर्न कर लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो 12 12 are 144 होता है, 12 13 का स्क्वायर 169 होता है, 14 का स्क्वायर 196 होता है। 196 इससे ग्रेटर हो जाएगा। ओके, तो हम लोग 13 लेंगे जो हमारी टेंस प्लेस पर, because square of 13 क्या होता है 169। ओके, एंड हमारे पास जो नंबर है वो 184 है, उससे ग्रेटर है। अगर हम 14 का स्क्वायर लेते हैं तो वो होगा 196।
ओके, तो 196 जो है वो ग्रेटर है 184 से, इसलिए हम इसको नहीं चूज करेंगे, हम लोग इसको चूज करेंगे। ठीक है, तो जो टेंस प्लेस पर होगा वो 13 हो जाएगा। It means जो हमारा नंबर है वो या तो 134 होगा या तो 136। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए, इसको कंफर्म करने के लिए हम क्या करेंगे, हम लोग 13 का एक सक्सेसर लेंगे। ठीक, 13 का सक्सेसर क्या होगा, 14। 13 एंड 14 को मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आएगा, 13 4 13 3 30, sorry 14 42 carry 4, 14 1 is 14, 18। हमें क्या मिला 182। और हमारे पास नंबर क्या है 184, हमारा जो ओन नंबर है वो है 184, तो हमारा नंबर ग्रेटर है ना 182 से, तो ये हमारा जो इन दोनों में से कौन सा नंबर होगा, ग्रेटर वाला होगा। मीन्स 18496 का जो Square root है वो क्या है 136। ठीक है, इसको रिलेट करके आप क्वेश्चन सॉल्व करिएगा, डेफिनेटली आपको बहुत इजीली आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे and it is very helpful method. Then third method जो है वो है prime factorisation method. It is one of the most simple method. इसको आपने छोटी क्लासेस में भी पढ़ा होगा। तो जैसे हमारे पास कोई भी नंबर है, इसको हमें फैक्टराइज करना है। फैक्टराइज करेंगे कैसे, सबसे पहले हम सबसे छोटे इवन नंबर से डिवाइड करेंगे, क्योंकि अभी इसके वंस प्लेस पर जो डिजिट है वो भी इवन है, तो 2 से करेंगे। 2 8 are 16, 2 8 are 16, 2 2 are 4। Then again इसको हम 2 से करेंगे, 2 2 then 2 divide करेगा, 2 4 are 8, 2 4 are 8, 2 1 is 2। Okay, then ये एक ऑड नंबर बन गया है 4 4 1। तो जब ऑड नंबर हो गया तो इसको हम नेक्स्ट ऑड नंबर से डिवाइड करके देखेंगे। अगर नेक्स्ट ऑड नंबर 3 होगा, अगर 3 से नहीं डिविजिबल होता तो हम 5 then 7 ऐसे मूव ऑन करेंगे। तो हम लोग 3 से डिवाइड करते हैं इसको। 3 1 is 3, 3 4 are 12, 3 7 are 21, then 3 again 3 4 are 12, 3 9 are 27, then 7 7 are and 7 1 is. तब तक करेंगे जब तक हमें रिमाइंडर 1 ना मिल जाए। ओके, अब हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, 1764 is equals to 2 into 2 into 3 into 3 into 7 into 7। ठीक है, स्क्वायर की बात हो रही है, स्क्वायर में दो नंबर खुद से ही मल्टीप्लाई होते हैं तब स्क्वायर का साइन यूज होता है, इसलिए दो दो का पेयर बनाएंगे। ठीक है, कितने नंबर्स दो दो का पेयर बना रहे हैं, एक है 2, रूट ऑफ 1764 निकालने के लिए दो, एक पेयर बना है, then एक पेयर ये है और एक पेयर ये है। इसको आप मल्टीप्लाई करके देखिए कितना आ रहा है, 3 2 are 6 and 6 7 are 42. So the square root of this is 42. तो ये एक और सिंपलेस्ट मेथड है जिसको आप छोटी क्लास से पढ़ते आए हैं। सो इस video की हेल्प से आप इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। I hope आपसे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे एंड ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस क्वेश्चंस करने की कोशिश करिए। Okay, so thanks for watching, keep practicing, keep following.